नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? मैंने अपनी किन गलतियों को सुधार करके अपनी लाइफ को इजी बनाया है, अपनी लाइफ को Beautiful बनाया है, अपनी लाइफ को लाइफ बनाया है। <laughs> लाइफ, यस, अपनी जिंदगी को मैंने जिंदगी बनाया है अपनी ही गलतियों को सुधार करके, किसी और में किसी सुधार की उम्मीद करके नहीं, सिचुएशन सुधर जाए उसकी उम्मीद करके भी नहीं। मैं अपनी बात कर रही हूं, अपनी गलतियों को सुधार करके मैंने अपनी जिंदगी को जिंदगी बनाया है, ठीक है, यानी कि ऐसी वाली जिंदगी बनाया है। तो गलती नंबर वन, दूसरों के नजरिए से अपनी जिंदगी को देखना, सोचना और जीना। यह I think सब लोग इस बात से रिलेट कर पाएंगे और I think ये हम में से ज्यादातर लोग, मैक्सिमम लोग, जो लोग नहीं करते हैं, you are lucky, you are blessed, लेकिन जो लोग करते हैं उन्हें अच्छे से पता होगा कि जब भी हम दूसरे लोगों के नजरिए से अपने जीवन को जीते हैं या हमें ये लगता है कि सामने वाला देखेगा तो क्या सोचेगा, सामने वाले को क्या लगेगा, अरे मैंने ये पहना हुआ है तो सामने वाला सोचेगा तो क्या सोचेगा, सामने वाला क्या बोलेगा, उसके माइंड में क्या ख्याल आएगा, अगर मैंने ऐसा कर दिया तो उसको क्या लगेगा, अगर मेरा ये वीडियो उसने देखा तो उसको क्या लगेगा, अ, मेरी ये वाली बात उसको कैसी लगेगी। आई मीन खुद ही अज्यूम करते जाना, खुद ही उस बारे में सोचते जाना, खुद ही सवाल भी खुद के, जवाब भी खुद के। तो ये जो गलती होती है, ये वो गलती होती है जहां पर हम दूसरे के नजरिए से अभी इसी वक्त अपना नजरिया बना करके वैसे जी रहे होते हैं। तो इस चीज में मैंने पूरी तरीके से सुधार लाने की कोशिश की और हंड्रेड परसेंट सुधर चुके हैं। अभी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन क्या बोलेगा, कौन देख रहा है, कौन क्या सोचेगा, कौन बोलेगा। मुझे ऐसे कपड़े पहन करके किसी ने देख लिया वो क्या सोचेगा, मुझे ऐसे बोलते हुए कोई देख लेगा तो क्या सोचेगा, मेरा ये वाला वीडियो किसी और ने देख लिया तो वो क्या सोचेगा, किसके माइंड में क्या आएगा मुझे लेके, मुझे इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता। और इस चीज से मैंने ये देखा, जैसे ही मैंने ये गलती सुधारी ना, वहां से मैंने ये देखा कि सचमुच में दूसरों को फर्क ही नहीं पड़ता, दूसरों को कोई लेना देना नहीं है, हम लेना देना अट्रैक्ट करते हैं। तब ज्यादा फर्क पड़ता है लोगों को जब हमारे माइंड में ये लग रहा होता है कि उन्हें फर्क पड़ेगा। और ये गलती सुधरते ही लाइफ भैया Beautiful बन गई। मैंने सोचना बंद कर दिया। हालांकि ये मुश्किल होता है क्योंकि शुरुआत से वही चीजें देखी होती हैं हमने, सोसाइटी से वही चीजें, अपने दोस्तों को वही चीजें, घर वालों को वही चीजें, परिवार में वही वाली बातें कि दूसरे क्या सोचेंगे, दूसरे क्या सोचेंगे, दूसरे क्या सोचेंगे। लेकिन जैसे इस चीज को चेंज किया ना, तो मैंने ये देखा 99.9% लोग एक्चुअली सोचते ही नहीं है, उनकी अपनी जिंदगियाँ हैं, और अगर वो सोचते भी हैं तो वो कहीं ना कहीं मेरा अट्रैक्ट किया हुआ होता है। एंड ट्रस्ट मी, जब से मैंने ये स्टॉप किया ना, तब से उनका सोचना 99.9% कम हो गया। अब वो माइनस वन परसेंट लगा रहेगा। I am not ice cream कि भैया मैं सबको खुश करूँ, ठीक है, मैं अपने आप को ऐसा मानती भी नहीं हूँ। तो ये भी उसके पीछे का ही रीजन है कि ठीक है यार, मैं ऐसी हूँ, मेरी पर्सनैलिटी ये है, मैं ये हूँ, मुझे ऐसे अच्छा लगता है, मैं इसमें कंफर्टेबल हूँ, मैं ऐसे बात करती हूँ, मेरी ये चीजें हैं। हाँ, मुझे अपनी किन किन चीजों पे ग्रोथ करनी है, अपने पहनने में, अपने ओढ़ने में, अपने बात करने के तरीके में, वो मैं करती रहूँगी, लेकिन मुझे ये ध्यान नहीं देना कि कोई और क्या सोचेगा। जिसको जो सोचना है सोचता रहे, क्योंकि अगर उनकी बातें भी मैं सोचने लगी तो भैया वो क्या सोचेंगे, उनकी भी पैंसठ से सत्तर हजार थॉट्स है ना, वो काम मेरा नहीं है। तो इस चीज के ऊपर फुल स्टॉप लगाने के बाद, ये वाली गलती को पूरी तरीके से सुधारने के बाद लाइफ मेरी लाइफ बन गई। ऐसी लाइफ थी, ऐसी क्रीम एकदम बटर में से जैसे बाल निकलता है ना, वैसे चीजें निकली। और सीरियसली आप खुद करके देखिए, अगर ये गलती आप भी कर रहे हैं ना, करके देखिए, कुछ टाइम के बाद आप नोटिस करेंगे अरे यार ये तो कुछ सोच ही नहीं रहे थे, हम ही खामा खा लगे पड़े थे, ऐसा होता है। <laughs> तो ये हुआ था मेरे साथ, ठीक है। तो ये एक बड़ी गलती थी मेरी लाइफ की, और मैंने जब से इसको सुधारा है तब से लाइफ जो है ढिंचैक बन गई है। गलती नंबर दूसरा, नेगेटिव सोचना। अपने ही बारे में नेगेटिव सोचना, सिचुएशन के बारे में नेगेटिव सोचना, कोई नेगेटिव घटना घट गई है उसके बारे में नेगेटिव सोचना, किसी और ने कुछ नेगेटिव बोल दिया है उसके बारे में नेगेटिव सोचना, कंटिन्यू नेगेटिव सोचना। तो धीरे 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 इस चीज का मैंने प्रयास किया, यार सोचना तो है ही, है ना, दिमाग है, उसका काम है, विचार आएँगे ही आएँगे, कुछ नहीं कर सकती मैं। तो नेगेटिव को नेगेटिव ही क्यों सोचना है? क्या मैं अपने सोचने का तरीका बदल करके चीजों को बदल सकती हूँ? तो बस ये गलती थी जिसके ऊपर मैंने बहुत अच्छे से काम किया और मेरी लाइफ बदल गई। सच्ची बता रही हूँ, मेरी लाइफ बदल गई। जब मैंने नेगेटिव सिचुएशन के बारे में, नेगेटिव लोगों की कही हुई बातों के बारे में, नेगेटिव चीजों के बारे में, जो सचमुच में भी नेगेटिव चल रहा है, चल रहा है यार, लाइफ है यार, हम इंसान हैं, नेगेटिव चलेगा, पॉजिटिव चलेगा, नेगेटिव लोग मिलेंगे, पॉजिटिव लोग मिलेंगे, नेगेटिव बात करने वाले मिलेंगे, पॉजिटिव बात करने वाले मिलेंगे, लेकिन नेगेटिव के ऊपर ही ज्यादा भार क्यों? क्यों नहीं मैं पॉजिटिव साइड देखती हूँ? क्यों नहीं मैं पॉजिटिव दृष्टि से अपनी लाइफ को देखना शुरू करती हूँ? और जैसी मेरी दृष्टि मैंने बनानी शुरू की, 99.9% उसी दृष्टि से मेरी जो लाइफ लाइफ थी वो लाइफ बन गई। तो ये एक बहुत बड़ी गलती थी, नेगेटिव सोचना। नेगेटिव सिचुएशन होगी, लेकिन सिचुएशन आपको नहीं बोलती कि आप नेगेटिव सोचो। नेगेटिव कोई इंसान बोल गया हमारे बारे में, वो इंसान हमें ये नहीं बोल रहा कि तुम भी नेगेटिव सोचो, वो सोच तो मेरे माइंड में है ना, तो वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैं क्या सोचूं।
और मैं जैसा भी सोचूं, सोचना तो है ही, है ना? तो फिर मैंने इस चीज को ऐसे करके चेंज किया एंड ट्रस्ट मी इस चीज से बहुत बड़ा फर्क आया, बहुत ही बड़ा फर्क आया, मतलब लाइफ मजेदार हो गई, ठीक है। आ, <laughs> तो अगर ये गलती आप भी करें, मुझे पता है ये मैक्सिमम लोगों के साथ होता है कि अगर कुछ नेगेटिव चल रहा है, कुछ कोई नेगेटिव बोल गया है, कोई सिचुएशन है जो बहुत टाइम से नेगेटिव चल रही है, तो हम कंटिन्यू सोचेंगे भी नेगेटिव। फिर सोचने से होता क्या है, हम बोलते भी नेगेटिव है, फिर हम करते भी नेगेटिव है, हम नेगेटिव बन जाते हैं, फिर over thinking, depression, anxiety, panic attacks, दुनिया भर का ब्ला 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 लग जाता है। तो वो ब्ला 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 की बॉल को मुझे तोड़ना था, मुझे दूसरी नई वाली लाइफ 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 वाली बॉल को क्रिएट करना था। तो इस तरीके से भी मेरी लाइफ जो है ना बहुत ही Beautiful तरीके से वो जिंदगी बनी, ठीक है। इसके बाद एक और गलती कि मैं ट्रेंड को फॉलो करके चीजें करती थी, क्योंकि मैं मीडिया में थी तो ट्रेंड जो था उसको फॉलो करना ऐसा लगता था कि हाँ ठीक है, तो कहीं ना कहीं वो मेरे प्रोफेशन की डिमांड भी रही थी, जबकि प्रोफेशन अब भी वो है, ऐसा नहीं है कि मैंने चीजों को छोड़ दिया है। हाँ, मेरा मन करेगा, वैसा समय मिलेगा, वैसी चीजें मेरे सामने आएंगी तो डेफिनेटली शायद मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूं, शायद करूं, करूंगी तो डेफिनेटली शेयर करूंगी, बट वो भी शायद में ही है, बट उसके लिए येस या नो ऐसी कोई चीज नहीं है, I am open, ठीक है। आ, लेकिन मैंने ट्रेंड को फॉलो करना पूरी तरीके से बंद कर लिया है। मैंने इस चीज को ध्यान देना शुरू किया है कि मुझ पर क्या सूट करता है, मुझे क्या अच्छा लगता है, मेरा अपना एक ट्रेंड भी बन सकता है, मेरी भी चीजें मुझ पर जो अच्छी लगती हैं, जिसमें मैं अच्छी लगती हूँ, जिसमें मैं अच्छा फील करती हूँ, जो मुझे फील गुड करवाता है, जो मेरे लिए अच्छी फीलिंग है, वो ट्रेंड है। मुझे वो ट्रेंड फॉलो नहीं करना। हाँ, अगर वो मेरी फीलिंग के अकॉर्डिंग हैप्पी हैप्पी है तो ठीक है, अदरवाइज मैं अननेसेसरी अनकंफर्टेबल होते हुए किसी भी ट्रेंड को फॉलो नहीं करने वाली हूँ, जो कि मैं पहले करती थी और उस चीज की वजह से काफी ज्यादा प्रेशर, काफी ज्यादा ऐसा अनकंफर्टेबल होना। हाँ, मैं ऐसी हूं कि मैं कंफर्ट जोन को तोड़ती हूँ। अगर मैं किसी कंफर्ट जोन में फंस रही हूँ और मुझे लगता है कि नहीं यार ये मेरी ग्रोथ में बाधक है, तो उसको मैं जरूर तोड़ती हूँ। लेकिन जहां पर मुझे लगता है कि हाँ यहाँ पर मैं कंफर्टेबल भी हूँ और कंफर्टेबल हो करके मैं उस लेवल पर काम कर पाती हूँ जहां पे मैं करना चाहती हूँ, सो डेफिनेटली मैं उस चीज को करती हूँ। और मेरे लिए मेरा खुद का अच्छा लगना मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बजाय दूसरी चीजों के, बजाय वो ट्रेंड के, बजाय दूसरे लोगों के ओपिनियन के। तो जब से मैंने इन चीजों को भी करना स्टार्ट किया है, यानी कि बाहरी बाहरी चीजें कि ट्रेंड आया तो बाहर आया ना, मेरे अंदर थोड़ी ना आया, मेरा तो अपने अंदर एक ट्रेंड होगा ना।
तो जब से मैंने अपने अंदर की उस चीज को फील करना और अपने किए हुए ट्रेंड को फॉलो करना, यानी कि जो मुझे फील गुड कराए, जो मेरी गुड गुड फीलिंग हो, तो अगर मैं उसको फॉलो करती हूँ तो वो बेसिकली वो मेरे लिए ट्रेंड हो जाएगा और वो न्यू होगा, वो मेरे लिए न्यू होगा। तो मैं अपने अंदर कुछ कुछ चेंजेस, अपने लिए कुछ कुछ चीजें, अपने लिए वो वो लेकिन वो डिपेंड्स ऑन मी ओनली। ये बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता कि बाहर क्या ट्रेंड चल रहा है। हाँ, थोड़ा बहुत अगर मुझे अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली मैं कर लूंगी। मुझे अच्छा लगना चाहिए, मुझे अच्छा फील होना चाहिए, मैं उस चीज के लिए कंफर्टेबल होने चाहिए, ना तो दूसरे लोगों को दिखाने के लिए, ना दूसरे लोगों को रिझाने के लिए, ना दूसरे लोगों के लिए नहीं। मेरे लिए होगा तो मुझे पता है वो दूसरे लोगों को अच्छा लगेगा ही लगेगा, क्योंकि यही एनर्जी का गेम होता है जो मैं अक्सर वीडियोस में आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ, ठीक है। तो ट्रेंड को अननेसेसरी अनकंफर्टेबल हो करके जो मुझ पर अच्छा भी नहीं लग रहा, मेरी बॉडी टाइप को, मेरी स्किन को, मेरी चीजों को सूट ही नहीं कर रहा, मैं नहीं फॉलो करती। मैं अपने दिल के ट्रेंड को फॉलो करती हूँ और इस चीज ने मेरी जिंदगी को जिंदगी बना दिया। <laughs> तो ये भी एक गलती थी जो कि मैं तो खैर मीडिया में रह करके इस गलती को किया है, पर मैंने देखा है नॉर्मली लोग भी ऐसा करते हैं कि नहीं यार ये तो ट्रेंड में चल रहा है, ये ट्रेंड ठीक है, ट्रेंड में चल रहा है, आप बिल्कुल फॉलो कीजिए, पर ये देखिए कि क्या आप उस ट्रेंड में अपने आप को फिट पा रहे हैं या फिर थोड़ा सा फेरबदल करके आप अपना ट्रेंड भी बना सकते हैं, है ना। तो आपका उस चीज में फिट होना, आपकी तरफ से उसमें अच्छा लगना दूसरों की चीजों को फॉलो करने से कहीं बेहतर है कि आप उसके अंदर खुद को फिट रख के देखिए। तो ये गलती जैसे ही मैंने सुधारी तो मेरी लाइफ बहुत हद तक सेट हो गई, ठीक है। इसके बाद की गलती <laughs> सबसे इस वाले वीडियो का लास्ट पॉइंट कर रही हूँ। इसके अलावा तो हजारों गलतियां हैं जिन्हें सुधार करके मैं यहाँ तक आई हूँ, तो शेयर करती रहूंगी कि मेरी कौन-कौन सी mistakes से मैंने अपनी लाइफ को चेंज किया है। एक मिस्टेक कि अपने बारे में कम सोचना, ये सोचना कि सामने वालों के लिए कर दूं, सामने वालों के लिए कर दूं, ठीक है, अच्छी बात है, हम इंसान हैं, हम इंसान हैं ही इसलिए कि हम सामने वालों के लिए कर दें, ठीक है, लेकिन अपने लिए भी करना। अब जैसे मान लीजिए कि मैं हूं, ठीक है, मैं सामने वालों के लिए, आप ही लोगों के लिए वीडियो कर रही हूँ, है ना, लेकिन उसके अंदर सबसे पहले मैं हूं, मैं अपने लिए ये वीडियो कर रही हूँ। मुझे अपनी गलतियों को वापस से रिकॉल करके कहीं ना कहीं आपकी गलतियों को आपको पकड़ा करके उस चीज को रिलीज करना है। अपने अंदर से तो मैं रिलीज कर चुकी हूँ और जब मैं आपके सामने ले करके आ रही हूँ तो वो आप भी रिलीज कर सकें, तो ये एक तरीके की हेल्प भी हो गई। लेकिन पहले किसके लिए किया मैंने? वो मेरे लिए किया, राइट, और वो बाद में आप तक आया। तो इसलिए जब आप अपने अंदर इस चीज को फील करना स्टार्ट करते हैं कि पहले आप अपने लिए कीजिए, दूसरों को वो एज it is और शायद उससे भी ज्यादा अच्छा आप दे पाएंगे जो आपने अपने आप को भी नहीं दिया होगा। ये बिल्कुल ऐसा है कि आप स्टिचिंग सीख रहे हैं या आप कोई नई चीज सीख रहे हैं तो जो आप पहली बना करके पहनते हैं वो आप खुद पहन करके पहले देख लीजिए, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी काट छांट होगी।
जब आप आगे किसी और को देंगे तो काफ़ी फाइन they पाएँगे। तो इसलिए पहले खुद को देना ज़रूरी है। ये भी मैंने अपनी गलती से ही सीखा। जब समझ में आ गया कि नहीं यार, और ये मुझे बहुत पहले समझ में आ गया था thank God और जब मुझे समझ में आया, उसके बाद से ही मैंने पहले खुद को देना शुरू किया और उसके बाद ये नतीजा निकलता है इसका कि मैं पहले जो एक या दो या तीन या चार लोगों को दे पाती थी, अब मैं ज़्यादा लोगों को दे पाती हूँ, क्योंकि वो पहले मैंने खुद को दिया, उसको रफू खुद पे किया, उसको स्टिच खुद पे किया, उस चीज़ पर खुद को संभाला, उस चीज़ के लिए सब कुछ खुद के लिए पहले कर लिया। एंड then फिर सोचा कि यार अब ये सबको दे दो। एंड it works इसने मेरी लाइफ को लाइफ बना दिया। तो ये गलतियाँ थी, इनमें से कोई भी गलती आप कर रहे हो, आप डेफिनेटली उस पर काम करके निकल सकते हैं बाहर। गलतियों से कैसे निकलना है, कैसे अपने ऊपर काम करना है, मैं इसके ऊपर रोज डेली कोई ना कोई वीडियो डालती हूँ, तो आप भी वो कर सकते हैं। बस जी बस यही थी जी मेरी गलतियाँ। और नहीं नहीं यही नहीं थी, गलतियाँ तो मैंने लाइफ में बहुत की हैं, पर मैंने अपनी गलतियों से सीखा है और अपनी गलतियों को सुधारा है। मैंने अपनी गलतियाँ करने से भी बहुत ज़्यादा दूसरे लोगों की गलतियों को देखते हुए भी सीखा है और फिर उसको भी अपने अंदर सुधारा है, जबकि मैंने वो गलती की भी नहीं। पर अपने ऊपर काम करने का मतलब तो यही होता है ना। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all, Tata.